Hello friends, welcome to ixamBee once again. तो बम्पर जॉब अपॉर्चुनिटीज आई हैं हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट में, और अगर आप हिमाचल प्रदेश के रेसिडेंट हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा एक मौका है, बहुत अच्छी सैलरी की जॉब्स हैं। तो ये Horticulture और Agriculture के graduates और पोस्ट graduates के लिए हैं और अप टू फिफ्टी थाउजेंड तक इसमें सैलरी दे रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में। आज से नेक्स्ट फोर डेज तक हम लगातार रोज एक वीडियो डालेंगे जो करंट अभी जॉब अपॉर्चुनिटीज आई हुई हैं उनके बारे में। और अगर आप Agriculture Horticulture Graduates हैं या फिर इवन आपने बीटेक और बीएससी भी किया है, आप सभी को उसका बहुत फायदा होने वाला है। तो अगर आपके लिए वीडियो काम का नहीं लग रहा, आप हिमाचल प्रदेश के रेसिडेंट नहीं हैं, तो आप इसको किसी अपने फ्रेंड को फॉरवर्ड कर सकते हैं, किसी अपने ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करके आने वाले वीडियोस का इंतजार कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर डेली Agriculture अपडेट्स, ये जितने भी वीडियोस हम यहाँ पे डालते हैं उनकी पीडीएफ्स, पोल क्वेश्चंस और Agriculture रिलेटेड डिस्कशंस होते हैं। तो उसमें मोर देन फोर हंड्रेड स्टूडेंट्स पहले से हैं, तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, ये नॉन परमानेंट जॉब्स हैं। तो इलेवन मंथ की जॉब है और गवर्नमेंट ने बोला इसको हम एक्सटेंड कर लेंगे अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। तो यहाँ पे ज़रूरी बात यह है, इस जॉब के लिए उन लोगों का अप्लाई करना चाहिए जिन्होंने अभी अपना मास्टर्स या पीएचडी कंप्लीट किया है या इवन अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, अगर उन्हें कोई जॉब मिली नहीं है और वो नेक्स्ट जॉब का इंतजार कर रहे हैं कि उनकी कब एक सरकारी परमानेंट जॉब लगेगी, तब तक के लिए वो इस जॉब को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें चार अलग अलग टाइप की जॉब्स आई हैं, farm manager, assistant farm manager, technical facilitator और फैसिलिटेटर। तो यहाँ पर वेबसाइट्स के नाम दिए जहाँ से आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा जहां से आपको इसके फॉर्म की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। तो आप डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिए जहां पर इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन है। तो एक प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश का वर्ल्ड बैंक के साथ में, जिसके लिए ये हायरिंग हो रही है इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए। और इस प्रोजेक्ट के चार कंपोनेंट्स हैं। पहला है Horticulture प्रोडक्शन एंड डाइवर्सिफिकेशन, दूसरा है value addition in Agriculture, then market development and sector stewardship and project management. तो ये चार प्रोजेक्ट्स के अंदर हायरिंग होगी और काम होगा। चार तरह के लोगों को इसमें हायर किया जा रहा है। पंद्रह तो ये farm manager हायर कर रहे हैं। और farm manager बनने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? आपकी एमएससी इन Horticulture होनी चाहिए और स्पेशलाइजेशन फ्रूट साइंस में होना चाहिए और किसी भी आप रिकॉग्नाइज्ड आईसीआर यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं। इसमें आपकी जो सैलरी होगी वो फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ होगी। देन assistant farm manager, अगर आपने सिर्फ बीएससी Horticulture भी किया है चार साल का, तो आपको थर्टी थाउजेंड पर मंथ की सैलरी मिल जाएगी। देन टेक्निकल facilitator, तो इसके लिए आपको एमएससी Horticulture होना जरूरी है और आप fruit science, entomology, pathology, soil science किसी में भी स्पेशलाइजेशन रख सकते हैं। इसमें भी जो सैलरी होगी फिफ्टी थाउजेंड होगी। चौथा है फैसिलिटेटर, तो अगर आपने इवन बीएससी भी किया है, बायोलो बीएससी Biology भी किया है या फिर Agriculture, Horticulture, फॉरेस्ट्री किसी से भी किया है, तो भी आपको ये फैसिलिटेटर वाली जॉब मिल सकती है और इसमें thirty thousand rupees per month की सैलरी होगी।
तो इनके काम क्या क्या होंगे वो हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक बात, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे जो हो सकता है हिमाचल के रेसिडेंट होंगे और नॉन Agriculture Graduates होंगे, तो आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हो कि ये वाली जो जॉब है फैसिलिटेटर वाली, वो बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है जिन्होंने जनरल सिर्फ B. Sc Biology किया हुआ है, तो आप उनको फॉरवर्ड ये कर सकते हो। तो किसका क्या रोल होगा यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले farm manager जो है, farm manager का काम होता है, वो इंचार्ज होता है एक पूरे फार्म का। तो गवर्नमेंट का एक पूरा फार्म होगा या फिर जो इस प्रोजेक्ट के अंदर में जो फार्म लगेगा, एक पूरा फार्म का मैनेजमेंट उसको मिलेगा। तो उस फार्म के जितना भी डॉक्यूमेंटेशन है, उसकी इन्वेंट्री का चार्ज है, इन्वेंट्री का मैनेजमेंट है, उसमें जो बर्डिंग ग्राफ्टिंग वगैरह होनी है उसके लिए आपको अलग से लेबर्स और आपको गार्डनर्स, माली वगैरह सब मिलेंगे। उनको मैनेज करना, उनको इंस्पेक्ट करने का काम आपका farm manager का होगा। farm manager को जो असिस्ट करेगा वो assistant farm manager होगा, क्योंकि जो farm manager है वो मास्टर्स किया हुआ है तो टेक्निकली सुपीरियर होगा, नॉलेज वाइज सुपीरियर होगा, और वो farm manager जो assistant farm manager उसको गाइड कर सकता है कि ये ये काम आपको करवाने हैं अपने वर्कर्स से। Then इसके अलावा दो पोस्ट है, टेक्निकल फैसिलिटेटर। टेक्निकल फैसिलिटेटर के पद होते हैं बहुत सारी जगह पे, इनका काम होता है एक्सटेंशन का, तो ये एक्सटेंशन का काम करते हैं। तो गवर्नमेंट की जो स्कीम या प्रोजेक्ट होता है कोई भी, उसको एक्सटेंड करना, लोगों से बात करना, उसकी विजिट्स, ट्रेनिंग्स वगैरह करवाने का काम है टेक्निकल फैसिलिटेटर का होता है। और इन्हें बी टी एम भी बोलते हैं, जो इंडिया में आत्मा स्कीम है, तो आत्मा स्कीम के बारे में आप लोग जानते होंगे अगर आपने पढ़ा होगा, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन की होगी, तो उसमें हर ब्लॉक में एक ब्लॉक टेक्निकल मैनेजर रखा जाता है जो एक्सटेंशन का काम करता है, आत्मा स्कीम के अंदर एक्सपोजर, विजिट्स, ट्रेनिंग वगैरह कराता है। तो सिमिलर काम यहाँ पे टेक्निकल फैसिलिटेटर का है। और चौथा है फैसिलिटेटर। तो फैसिलिटेटर टेक्निकल फैसिलिटेटर को असिस्ट करेगा और वो सारे काम करेगा, जैसे बैंक ब्रांचेस के साथ डील करना, फार्म के लिए डिफरेंट इन्वेंट्री की खरीद करवाना, या जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको पूरा करना। Then एक इंपॉर्टेंट बात, ये जो जॉब है वो सिर्फ permanent residents of Himachal Pradesh के लिए ही है। तो हो सकता है आपके यूज़ की ना हो, बट आपको अपने फ्रेंड्स को फॉरवर्ड करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर आप ऐसे शेयर करोगे तो मौका पड़ने पे दूसरा फ्रेंड भी आपके साथ शेयर करेगा, हो सकता है कि वो आपके स्टेट की हो और आपके लिए यूजफुल हो। तो इस जॉब के लिए एज लिमिट 18 टू 45 ईयर्स है। बाकी आप इसकी डिटेल्स यहाँ से पढ़ सकते हो। ये भी कुछ कॉमन क्राइटेरिया और रिक्वायरमेंट्स हैं। जब इसका आप डिटेल नोटिफिकेशन डाउनलोड करोगे डिस्क्रिप्शन में से, तो वहाँ पर आपको डिजायरेबल एलिजिबिलिटी भी मिल जाएगी। मतलब अगर मान लीजिए आप 3 या 4 कैंडिडेट्स हैं जिनकी सेम एलिजिबिलिटी है, तो किसको प्रेफरेंस दी जाएगी, डिजायरेबल, डिजायरेबल करेक्टर्स क्या होंगे या डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या होगी, वो भी आपको डिटेल नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। कल की वीडियो का इंतजार करिए और सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपको किसी भी एग्जाम के free mock tests देने हैं तो आप ixambee की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और वहाँ से डिफरेंट Agriculture रिलेटेड Exams के कोर्स भी खरीद सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।